हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Vikas Jha और आप देख रहे हैं प्रतिभा पाठशाला। प्रतिभा पाठशाला के इस प्लेटफॉर्म पे हमने जो टॉपिक उठाया था pipe and cistern, उसमें हमने बेसिक कॉन्सेप्ट लेवल वन के क्वेश्चंस और लेवल टू के क्वेश्चंस किए थे। तो जो हमारा लेवल टू का इससे प्रीवियस लेक्चर था वो हो गया ख़त्म। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ लेवल थ्री के कुछ बेस्ट क्वेश्चंस, जिससे आपके जो टाइप एंड जो आपके pipe and cistern चैप्टर है उसके कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर होंगे। क्योंकि आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, एक है आपका CGL mains के क्वेश्चंस कुछ हैं जो अभी रिसेंट पेपर हुआ था 15 और 16 और 18 नवंबर को SSC CGL mains के पेपर, तो उसके मैं अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट करके लाया हूं आपके लिए। तो आज हम करेंगे टाइप जो हमारा pipe and cistern चैप्टर है उसके लेवल थ्री के कुछ क्वेश्चन। तो चलिए हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं आज का। तो आप देखिए लेवल थ्री का जो हमारा क्वेश्चन फर्स्ट है वो क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि pipe A and B can fill a tank in 43.2 minutes and 108 minutes respectively. Pipe C can empty it at 3 liters per minute. When all the three pipes are open together, they fill the tank in 54 minutes. The capacity in liter of the tank is, मतलब आपसे पूछ रहा है जो टैंक होंगी, जो cistern है आपका, उसकी कैपेसिटी। तो कैपेसिटी क्या होगी? अब हिंदी में देख लो आप एक बार क्वेश्चन को कि जो पाइप ए है आपका वो किसी टंकी को फिल करने में लेता है 43.2 मिनट, मतलब तैंतालीस पूर्णांक दो मिनट लेता है कौन, ए फिल करने में। सेम टंकी को बी को फिल करने में लग जाते हैं 108 मिनट। उसके बाद आपको कह रहा है कि जो सी है आपका पाइप आउटलेट पाइप है, ए और बी इनलेट पाइप है, जो सी है वो आउटलेट पाइप है। तो सी की रफ्तार है, क्षमता है तीन लीटर पर मिनट क्या करने की, खाली करने की। सी जो आउटलेट पाइप है वो तीन लीटर पर मिनट आउटलेट, मतलब आउटलेट जो पाइप है वो खाली करती है टंकी को। उससे आगे कह रहा अगर तीनों पाइप को एक साथ साइमल्टेनियसली या फिर एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी फिल हो जाती है चौवन मिनट में। तो आपसे पूछ रहा है टंकी की कैपेसिटी क्या है। टंकी की कैपेसिटी निकालने के लिए आपको जो गिवन है वो ये चीज़ें हैं कि सी जो है एम्प्टी कर रहा है इतना लीटर पर मिनट, तीन लीटर पर मिनट। तो आपको ये पता चल जाए कि कितने मिनट में सी जो है वो खाली कर देगी टंकी को, तो आप कैपेसिटी निकाल लोगे। जैसे मान के चलो आपको पता चल गया कि साठ मिनट लगते हैं टंकी को खाली करने में सी को, आपको ये भी पता है कि तीन लीटर एक मिनट में खाली करता है और साठ मिनट लगते हैं खाली करने में, तो साठ गुने तीन एक सौ अस्सी लीटर होंगी कैपेसिटी। अब कितनी होंगी सी की आपकी कैपेसिटी वो हम निकालेंगे क्वेश्चन में। तो चलो इस क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन देखो आप इस क्वेश्चन का, आपका दिया हुआ है कि ए जो है वो फिल करता है 43.2 मिनट में। ये क्या आपका इनलेट पाइप है, बी भी क्या है इनलेट पाइप, बी फिल करता है आपका यहाँ पे दिया हुआ है 108 मिनट्स, 108 मिनट लगते हैं बी को फिल करने में। और सी को, सी का सिंगल नहीं दिया हुआ है, इंडिविजुअल नहीं दिया हुआ है कि कितने मिनट में खाली करता है। एक साथ जब तीनों को खोल दिया जाए तो चौवन मिनट में फिल कर देते हैं। मतलब अगर ए हमारा इनलेट पाइप, बी भी इनलेट पाइप और सी क्या आउटलेट पाइप, इसलिए सी के पीछे हमने लगा दिया माइनस। तीनों मिल करके अगर काम करें, तीनों मिल करके अगर एक साथ खोल दिया जाए टंकी को, तीनों नल को, तो टंकी को फिल करने में लगते हैं इनको चौवन मिनट। ये चीजें इंफॉर्मेशन गिवन है क्वेश्चन में। तो अब हम क्या करते हैं, बेसिक सी चीजें जो मैंने आपको इससे पहले के लेक्चर में बताया था कि इन तीनों का हम लेते हैं एलसीएम। जब आप इन तीनों का एलसीएम लोगे, चौवन, एक सौ आठ और forty three point two, forty three point two से आपको मतलब नहीं, आप 432 भी अभी मान के चलो तो इसकी जो एलसीएम होंगी वो होगी 432। 432 यूनिट क्या हो गई, टैंक की कैपेसिटी। अब आपको निकालना है तीनों की यहाँ पे एफिशिएंसी, सी की तो एक साथ नहीं, यहाँ पे कंबाइंड निकलेंगी। 432 को आप 43.2 से डिवाइड करोगे, मतलब 432 को डिवाइड करोगे 43.2 से, तो डिवाइड करके आएगा आपका 10। ये तो पता होगा ना आपको, 432 को अगर हम डिवाइड करें 43.2 से, तो हम क्या करते हैं, डेसिमल अगर हम हटाएंगे तो डेसिमल के बाद जितने डिजिट है उतने जीरो लग जाते हैं। तो डेसिमल तो हट गया, ये बच गया 432, 432 से 432 हो गए कैंसिल आउट, बच गया 10। तो इसका मतलब ये हुआ कि 432 को आप डिवाइड करोगे 43.2 से, तो हमारा क्या आएगा यहाँ पे क्वोशेंट आएगा 10, डिवाइड करने पे 10 आएगा। तो ए की एफिशिएंसी हो गई 10 यूनिट, बी की एफिशिएंसी होगी चार सौ बत्तीस बट्टे एक सौ आठ करोगे 4 यूनिट, और A plus B minus C तीनों को एक साथ खोलने पर जो खोल देंगे हम, तो इनको तीनों की कंबाइंड एफिशिएंसी होंगी चार सौ बत्तीस बट्टे चौवन आठ। अब आपको तीन चीजें पता चल गई, A plus B minus C की कंबाइंड एफिशिएंसी है कितनी, पर मिनट 8 यूनिट। ए की एफिशिएंसी कितनी है, आप ए की एफिशिएंसी देखो, ए की एफिशिएंसी है 10 यूनिट, बी की एफिशिएंसी है 4 यूनिट, तो 10 4 14 तो यहीं पे हो गए, तो 14 में से कितना घटाने पे आ जाएंगी हमारी 8, यहाँ पे हम रखेंगे 6। सी की एफिशिएंसी हो जाएंगी 6 यूनिट, मतलब सी 6 यूनिट पर मिनट के रफ्तार से खाली करेंगी, तो हमारी सी की एफिशिएंसी पता चल गई 6 यूनिट एम्प्टी करने की। टोटल कैपेसिटी है आपकी टंकी की 432, अगर इसको आप डिवाइड करोगे किससे, 6 यूनिट से, तो सी को खाली करने में टाइम लगेगा आपका 6 सत्ते होता है 42, एक बच गया रिमाइंडर, एक पे दो हो गया 12, 6 दूना 12, मतलब सी को खाली करने में लगेंगे टोटल 72 मिनट। सी को टंकी, जो टंकी है तीनों के लिए सेम है, सी को खाली करने में लगेंगे 72 मिनट। आपको ये चीजें गिवन है कि सी की जो एफिशिएंसी है वो क्या है, तीन लीटर ये पर मिनट जो है वो खाली कर सकती है। अगर उसको एक मिनट का टाइम दिया जाए सी को, जो सी आउटलेट पाइप है, तो सी को लग जाते हैं तीन मिनट खाली करने में, एक मिनट लगते हैं तीन लीटर खाली करने में, सॉरी, तो बहत्तर मिनट तो खाली करने में लगते हैं, एक मिनट में खाली करता है तीन लीटर, तो टैंक की, टैंक की जो कैपेसिटी होगी वो होगी आपकी कितनी, एक की कैपेसिटी तीन लीटर एक मिनट में, तो बहत्तर मिनट में हो जाएंगी आपकी बहत्तर गुने तीन, मतलब हो गया आपको दो सौ सोलह लीटर, यही हो जाएंगी टैंक की कैपेसिटी। इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन हो गया सी आंसर। ये हमारा जो पंद्रह नवंबर का CGL mains हुआ था अभी, उसमें आया था ये क्वेश्चन। तो क्वेश्चन में ये जो लेवल टू का क्वेश्चन था उसमें भी मैंने आपको सेम फॉर्मेट में क्वेश्चन करवाया था। तो आप मेंस का करो क्वेश्चन, प्री का क्वेश्चन करो, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप प्री कर रहे हो, मेंस कर रहे हो, रेलवे के क्वेश्चन लगा रहे हो या फिर SSC CGL लगा रहे हो, C H S L C P O, कोई भी क्वेश्चन अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है आप लगा दोगे अच्छे से। तो ये क्वेश्चन था हमारा लेवल थ्री का question number one, C G L mains से लिया था मैंने इस क्वेश्चन को, इसके सोर्स। अब हम करेंगे लेवल थ्री का क्वेश्चन नंबर सेकंड। यह है लेवल थ्री का क्वेश्चन सेकंड, वो था पंद्रह नवंबर CGL mains का क्वेश्चन, यह है सोलह नवंबर का क्वेश्चन, सोलह नवंबर CGL नाइनटीन मेंस, अभी रिसेंट हुआ था सोलह नवंबर को। तो अब हम देखो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। Pipe A and B can fill a tank in twelve minutes and fifteen minutes. Pipe A fill कर रहा है बारह मिनट में, बी फिल कर रहा है पंद्रह मिनट में। रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है, रिस्पेक्टिवली अगर दिख जाए आपको, इसका मतलब ये होता है कि ए जो करेगा ना, जो पहला वाला डेटा दिया हुआ है वो ए की वैल्यू दी हुई है, जो सेकंड डेटा दिया हुआ है वो बी की वैल्यू है। मतलब ए कर रहा है बारह मिनट में, बी कर रहा है पंद्रह मिनट में। ये चीजें क्वेश्चन में गिवन है। इससे आगे कह रहा है आपका कि the tank when full can be emptied by pipe C in X minute. मतलब एक्स मिनट में जो अगर कंप्लीटली फुल टंकी दे दिया जाए, सी क्या है आपका क्वेश्चन में, इससे आपको ये पता चल गया कि सी जो है वो आउटलेट पाइप है। जब भी खाली करने की बात हो रही है तो वो पाइप कैसी पाइप होगी, आउटलेट पाइप होगी, खाली करने वाली पाइप होगी। तो ये चीज आपको पता चल गई, सी एक्स मिनट में खाली कर देता है। तो अभी हमें यही एक्स की वैल्यू निकालनी है। उसके साथ साथ जो आपको इंफॉर्मेशन दी हुई है कि when all the three pipes are open simultaneously the tank is full in ten minutes, the value of x is, मतलब अगर तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए, ए और बी ऊपर वाली दो इनलेट पाइप है, भरने वाली नल है, और जो सी है वो आउटलेट पाइप, अगर तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो उनको टंकी को भरने में लगते हैं दस मिनट। तो आपसे पूछ रहा है कि एक्स की वैल्यू क्या है, मतलब एक्स की वैल्यू पूछने का मतलब ये है कि आपसे ये पूछ रहा है कि सी कितने देर में टंकी को खाली कर देगी। ये आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ रहा है, जो सोलह नवंबर का CGL mains का क्वेश्चन है, जो टायर टू होता है। CGL में पहला प्रीलिम्स होता है, पच्चीस क्वेश्चन मैथ्स के आते हैं, फिर CGL का मेंस होता है जिसमें सौ क्वेश्चन मैथ्स के रहते हैं, दो सौ नंबर का पेपर होता है, दो घंटे में लगाने होते हैं आपको। तो चलो अब हम करते हैं लेवल थ्री का एक क्वेश्चन सेकंड। सॉल्यूशन देखो आप इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन आपको समझ आ गई होंगी ये क्या कह रहा है क्वेश्चन में। अब इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम। इसका सॉल्यूशन देखो आप, ए जो है वो फिल कर रहा है बारह मिनट में, कुछ भी चेंज नहीं कर रहे हम। ए के बारे में हमने इंफॉर्मेशन लिख दी है। ए करता है बारह मिनट में, इनलेट पाइप है, डिनोट कर दिया पॉजिटिव से। बी क्या है, इनलेट पाइप है, बी कितने देर में फिल कर रहा है, पंद्रह मिनट में। ये चीज़ें गिवन है। और जो नीचे इंफॉर्मेशन दी हुई थी ये देखो आपकी, when all the three pipes are open simultaneously the tank is full in ten minutes. मतलब अगर A inlet pipe plus A plus B inlet pipe minus C outlet pipe, क्योंकि सी गिवन है यहाँ पे खाली कर रहे हैं ना, पाइप सी एम्प्टी कर रहे हैं, तो सी कैसी पाइप हो गई, सी की नेचर कैसी है, खाली करने वाली नेचर है, तो सी हो गई आउटलेट पाइप। तीनों मिल करके अगर टंकी में एक साथ खोल दिया जाए तीनों नल को, तो तीनों मिल करके इसको फिल करते हैं दस मिनट में। ये चीज़ें आपको पता चल गई। अब जो बेसिक सी चीज़ें मैंने आपको बार बार यही चीज़ बताई है कि बीस पंद्रह दस का हम लेंगे एलसीएम साठ, यही साठ हो जाएंगे। जो टंकी होंगी ना इस क्वेश्चन के लिए, जो टंकी है उसकी कैपेसिटी, ये जो टंकी है आपकी ये क्या है, cistern, जो टंकी है आपकी उसकी हो गई है कैपेसिटी सिक्सटी यूनिट। क्या हो गई, सिक्सटी यूनिट हो गई टैंक की कैपेसिटी। तो अब एक ही एफिशिएंसी निकाल लोगे, sixty by twelve five unit, sixty by fifteen four unit हो गई बी की एफिशिएंसी। और ए और बी और सी तीनों की कंबाइंड एफिशिएंसी जो होंगी, मतलब अगर तीनों एक साथ अगर खोल दिया जाए तो कितना यूनिट पर, पर मिनट ये लोग फिल करेंगे, वो होगा सिक्सटी बट्टे टेन, मतलब साठ बट्टे दस, छः यूनिट। ये चीज़ें आपको पता चल गई। अब देखो आप कि आपको ये चीज़ें पता चल गई कि A plus B minus C की वैल्यू है six unit, A plus B minus C की वैल्यू सिक्स यूनिट है, ये तो आपको पता है ना यहाँ से। तो A plus B minus C की वैल्यू अगर आपको सिक्स यूनिट पता है, ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, ए की वैल्यू दी हुई है फाइव, बी की वैल्यू है फोर। तो अब आप हमें ये बताओ कि पाँच और नौ, नौ तो ये फिल कर रहे हैं, लेकिन सी जो काम बर्बाद कर रहे हैं पर मिनट, वो कितना बर्बाद करेगा कि छः आ जाए। यहाँ पे तो नौ है, तो नौ में से कितना घटाने पे छः आ जाए, सी की वैल्यू होंगी थ्री, मतलब थ्री यूनिट क्या माइनस नौ माइनस थ्री का मतलब सी आउटलेट पाइप है, थ्री यूनिट जो है वो पर मिनट क्या करेगा, वो खाली करेगा। तो साठ यूनिट, तो सी की एफिशिएंसी तो पता चल गई ना आपको, थ्री यूनिट ये एम्प्टी करेगी, कौन, सी। ये चीजें आपको पता चल गई। टैंक की कैपेसिटी है सिक्सटी यूनिट, सिक्सटी यूनिट ये टैंक की कैपेसिटी है।
अब आपको पूछ रहा है एक्स की वैल्यू सी जो है कितने देर में खाली करेगा, एक मिनट में तीन यूनिट खाली करता है तो साठ यूनिट खाली करने में लगेंगे सी को साठ बट्टे तीन, बीस मिनट। ये सिंपल सा क्वेश्चन था जो आपको पूछा था CGL mains के पेपर में pipe and cistern से रिलेटेड। तो आप ये भी क्वेश्चन लगा दोगे बहुत ही ईजिली, कुछ भी कॉन्सेप्ट बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं था इसमें। तो इसका ट्वेंटी मिनट जो ये दिख रहा है ऑप्शन सी, ये हो गया आंसर। ये था लेवल थ्री का क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब जो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, इसको आप थोड़ा अच्छे से देखना। ये मैंने उठाया है, मतलब क्वांटम कैट के क्वेश्चंस है ये, तो इसमें ना थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट भी है, थोड़ा आपको अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा, थोड़े कैलकुलेशन भी है, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत बढ़िया लगा मुझे, तो इसलिए मैं उठा के लाया हूँ आपके लिए क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को लगाओ, लगाते हैं हम, चलो स्टार्ट करते हैं लेवल थ्री का question number third. Question number third क्या कह रहा है, two pipes which can fill a tank in sixteen hours and twenty hours respectively. दो पाइप है, वो एक भर रहा है सोलह घंटे में, दूसरा भर रहा है बीस घंटे में। ये चीजें आपकी गिवन है यहाँ पे। उसके बाद कह रहा है वाइल वर्किंग अलोन, दोनों अकेले काम करते हैं, सोलह घंटे बीस घंटे में भरते हैं। गौरव नाम का कोई एक लड़का है, Gaurav opened both the pipes for ten hours twelve minutes and realised the four thirteen litres of water was spoiled over the ground due to overflow in the tank. What is the total capacity of the tank? Question में ये है कि दो पाइप हैं आपके, एक भर रहा है सोलह घंटे में खाली टंकी को, दूसरा भर रहा है बीस घंटे में। मतलब जो टंकी खाली मिलेगी तो एक सोलह घंटे में भर देगा जो उसकी एफिशिएंसी है अपनी कैपेसिटी से, और दूसरे को लगता है बीस घंटे। इतनी चीजें दी हुई थी। एक लड़का गौरव है, वो क्या करता है, दस घंटे और बारह मिनट के लिए जो दोनों नल है उसको खुला छोड़ देता है दस घंटे बारह मिनट के लिए। दस घंटे बारह मिनट का मतलब हुआ आपका दस घंटे और बारह मिनट, मतलब दस घंटे तो है ही, बारह मिनट को अगर आप करोगे तो घंटे में लाने के लिए बारह बट्टे साठ करेंगे, तो दस प्लस बारह बट्टे साठ का मतलब हुआ बारह पंचे साठ, एक बट्टे पाँच घंटे। इसको मैंने घंटे में कन्वर्ट कर दिया तो ये हो गया ten is to one by five hour. मतलब इसको आप एज इट इज ऐसे लिख सकते हो, दस घंटे बारह मिनट का मतलब हुआ दस ही एक बट्टे पाँच घंटे, ठीक है। तो क्या करता है वो लड़का, दस घंटे बारह मिनट के लिए छोड़ देता है, मतलब दोनों नल को खोल के दस घंटे बारह मिनट के लिए छोड़ देता है। तो क्या होता है, चार सौ तेरह लीटर जो पानी है वो ग्राउंड पे फैल जाता है, स्पॉइल्ड ओवर द ग्राउंड। मतलब टंकी की, की जो कैपेसिटी होगी वो फिल तो हो ही जाएँगी, उसके अलावे एक्स्ट्रा कितना बाहर ग्राउंड पे फैल जाता है, फोर थर्टी लीटर। मतलब जितना टाइम में ये जो है मतलब फिल हो जाती है टैंक, उससे ज़्यादा देर चला, इसीलिए ना मतलब ओवरफ्लो हो गया ये। तो हम निकालेंगे दोनों के टाइम का डिफरेंस। क्वेश्चन का सॉल्यूशन दिखाता हूं मैं, आप अच्छे से देखना इस क्वेश्चन को, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन का। चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
इसमें जो आपको दिया हुआ है कि मा-, हमने मान लिया ए घर 16 घंटे में फिल करता है, बी क्या दिया हुआ है 20 घंटे में फिल करता है, दोनों इनलेट पाइप है। यहाँ पे क्या है, दोनों इनलेट पाइप है, यहाँ पे आउटलेट पाइप के बारे में बात नहीं की गई है पूरे क्वेश्चन में, दोनों इनलेट पाइप है ए और बी दोनों, एक 16 घंटे में फिल करता है, दूसरा 20 घंटे में, दोनों का एलसीएम होगा 80, 16 20 का आप एलसीएम निकालोगे तो 80 आएगा, 80 को 16 से डिवाइड करोगे, 80 यूनिट क्या हो गई टैंक की कैपेसिटी, 80 जो यूनिट है ये हो गई टैंक की कैपेसिटी, मतलब जो टंकी है आपकी, जो cistern है उसकी कैपेसिटी होगी 80 यूनिट। ए की एफिशिएंसी क्या होगी, सोलह, अस्सी बट्टे सोलह करोगे 5 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी होगी 4 यूनिट। क्वेश्चन का मतलब ये हुआ कि एक घंटे में ये, ये जो एक घंटे में ये 5 यूनिट खाली भरेंगी टंकी को, और बी जो है वो एक घंटे, एक घंटे में 4 यूनिट भरेंगी, तभी बीस चौका अस्सी होगा, सोलह पंचे अस्सी होगा। इतनी चीजें गिवन है। तो आप एक बात बताओ मुझे यहां से, अगर ए प्लस बी दोनों को एक साथ खोल दिया जाए, बस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखो आप, तो 80 यूनिट भरने में कितना टाइम लगेगा, अस्सी बट्टे पाँच प्लस चार नौ, इतने घंटे लगेंगे, अस्सी बट्टे नौ घंटे लगेंगे। इतनी चीजों क्लियर है आपको। लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे कितने देर के लिए चला दिया जाता है, इस दोनों नल को खोल दिया जाता है 10 घंटे 12 मिनट के लिए। अभी हमने आपको बताया कि 10 घंटे 12 मिनट का मतलब होता है 10 सही वन बाई फाइव आवर, मतलब जितने देर में भर जानी चाहिए आपकी टंकी उससे ज्यादा देर चली। ये जो 10 से एक बट्टे पाँच है, इक्यावन बट्टे पाँच घंटे तक चली आपकी, नल दोनों को खोल दिया गया, लेकिन फिल कितने देर में हो जाती, टंकी फिल हो जाती है अस्सी बट्टे नौ घंटे में, मतलब एट्टी बाई नाइन, इक्यावन बट्टे पाँच में से अस्सी बट्टे नौ अगर आप घटा दो घंटे तो आपको वो एक्स्ट्रा जो पानी बहा है वो कितने देर में बह-, बहा है वो निकल जाएंगी आपकी। इक्यावन बट्टे पाँच में से अस्सी बट्टे नौ अगर आप माइनस करोगे तो नाइन फाइव का एलसीएम होता है फोर्टी फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, नाइन को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये होगा आपका फोर फिफ्टी नाइन माइनस ये होगा आपका फोर हंड्रेड, ये आ गया आपका कितना fifty nine by forty five. इतना यूनिट पानी जो है ये कितना है, इक्यावन बट्टे पाँच घंटे, अस्सी बट्टे नौ घंटे, दोनों जो टाइम लगे, एक तो स्पॉइल हो गया, बहुत देर तक चला, ये टंकी को खोल दिया, दोनों नल को खोल दिया गया था, तो आपका ये टाइम आ गया इक्यावन बट्टे पाँच घंटे। एक्चुअल टंकी कितने देर में भर जाती है, अस्सी बट्टे नौ घंटे में, तो कितनी देर एक्स्ट्रा चली, fifty nine by forty five hour extra चली ये नल दोनों। तो इतने देर में एक बात बताओ, fifty nine by forty five extra चली, fifty nine by forty five hour extra चली, दोनों की एफिशिएंसी है पाँच चार नौ, एक साथ दोनों मिलकर के इतने घंटे में कितना यूनिट भरा होगा इन्होंने, इंटू नाइन, मतलब आ गया आपका 59 बाई 5 यूनिट। ये पानी इन्होंने एक्स्ट्रा टाइम में भरा होगा 59 बाई 5 यूनिट। इसके अकॉर्डिंग 80 यूनिट के अकॉर्डिंग अगर आप पूरे इसको बिठा दो इस पे तो 59 बाई 5 यूनिट पानी इन्होंने भरा होगा, भरा होगा सॉरी ओवरफ्लो हुआ ये जो 413 लीटर है। तो 59 बाई 5 की वैल्यू क्या दी हुई है, 413 लीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, 413 गुने पाँच बट्टे उनसठ। इसको डिवाइड करोगे आप उनसठ को 413 से, तो ये आता है पचास सत्ते तीन सौ पचास और तिरसठ, नौ सत्ते तिरसठ, चार सौ तेरह, उनसठ सत्ते होता है चार सौ तेरह, तो सात से कट जाएगा पूरा, सात पच्चीस हो गया पैंतीस। एक यूनिट की वैल्यू क्या हो गया, आ गई पैंतीस लीटर। आपको निकालनी है टैंक की कैपेसिटी। टैंक की कैपेसिटी क्या हो गई, यहाँ पे हमने टैंक की कैपेसिटी एज्यूम किया है कितना, 80 यूनिट, और यहाँ पे आपकी आ रही है एक यूनिट की वैल्यू 35 लीटर। तो जो 80 यूनिट टैंक की कैपेसिटी है तो उसकी वैल्यू नहीं निकालोगे आप, 80 गुने 35 हो जाएगी आपकी। अब इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो जीरो हो गया, पैंतीस अट्ठे होता है आपका कितना, तीस अट्ठे दो सौ चालीस, चालीस दो सौ, ये हो जाएगा आपका पैंतीस जीरो, पैंतीस अट्ठे करोगे दो सौ चालीस, चालीस दो सौ अस्सी, अट्ठाईस सौ लीटर। टैंक की कैपेसिटी हो गई अट्ठाईस सौ लीटर। एक बार और समझ जाओ इस क्वेश्चन को आप, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन का, pipe and cistern का। आपको दिया हुआ है कि दो पाइप है आपके, एक भर रहा है सोलह घंटे में, दूसरा भर रहा है बीस घंटे में, ठीक है, इतनी चीजें दी हुई है। एक लड़का क्या है, वो दोनों पाइप को दस घंटे बारह मिनट के लिए खोल के छोड़ देता है, जो नल है दोनों, दोनों नल को खोल के छोड़ देता है दस घंटे बारह मिनट के लिए। तो अगर दस घंटे बारह मिनट के लिए अगर वो छोड़ देता है तो उसे ये रियलाइज होता है, मतलब ये होता है कि चार सौ तेरह लीटर जो वाटर है वो ओवरफ्लो हो जाता है ग्राउंड पे। ओवरफ्लो का मतलब है, मतलब जितनी पानी भरनी चाहिए उससे एक्स्ट्रा चार सौ तेरह लीटर जो पानी है वो एक्स्ट्रा बह जाती है। क्यों? क्योंकि टाइम से ज़्यादा आप करोगे। अब मान के चलो कोई क्वेश्चन रहेगा आपको, कोई टंकी है आपका, ये पाँच घंटे में भर जाती है, कोई टंकी पाँच घंटे में भर जाती है, फिल हो जाती है। अगर आपको छः घंटे चला दो नल को, पाइप को, तो टंकी ओवरफ्लो होंगी ना। पाँच घंटे से जब भी आप टाइम से ज़्यादा देर के लिए चलाओगे तो ओवरफ्लो होगी। तो यहीं पे क्या हुआ, ये दस घंटे और जो एक बट्टे पाँच घंटे ऐड करेंगे, मतलब इक्यावन बट्टे पाँच घंटे के लिए अगर चला दिया जाता है, दोनों नल को खोल के छोड़ दिया जाता है, तो चार सौ तेरह लीटर पानी ओवरफ्लो हो जाता है। तो आपसे यही पूछ रहा है कि what is the total capacity of the tank, tank की कैपेसिटी क्या है। तो सोलह और बीस घंटे में भरता है, हमने निकाला अस्सी यूनिट टैंक की कैपेसिटी, दोनों के पांच और चार यूनिट हो गई। तो अस्सी यूनिट को भरने में दोनों को लगेंगे अस्सी बट्टे नौ घंटे, अस्सी बट्टे नौ घंटे लगेंगे। लेकिन यहाँ पे कितने देर के लिए चलाया जाता है, दस सही एक बट्टे पाँच, इक्यावन बट्टे पाँच घंटे के लिए।
हमने टाइम का डिफरेंस निकाल लिया, एक्चुअल टाइम लगता है भरने में इतना, ओवरफ्लो हो जाता है उस, उस कंडीशन में इतने टाइम लगते हैं इक्यावन बट्टे पाँच घंटे। तो ओवरफ्लो जो होता है पानी, एक्स्ट्रा पानी, वो कितने देर में होता है, ये जो दोनों टाइम का डिफरेंस होगा इसी में ओवरफ्लो होता है पानी। तो टाइम का हमने डिफरेंस निकाला, इक्यावन बट्टे पाँच में से अस्सी बट्टे नौ को मैंने माइनस किया तो हमारी वैल्यू आ गई कितनी, fifty nine by forty five hours. Fifty nine by forty five hours निकली, तो fifty nine by forty five hours extra चली, मतलब जो दोनों नल को खोल दिया हमने। Fifty nine by forty five hours में नाइन की कैपेसिटी से, क्योंकि कंबाइंड एफिशिएंसी है तो दोनों एक साथ खुले हुए हैं, तो fifty nine by forty five को नाइन की कैपेसिटी से अगर ये चले तो कितना होगा, fifty nine by forty five into nine किया हमने, मतलब इतना यूनिट, इतना यूनिट ओवरफ्लो हुआ। अगर अस्सी यूनिट की कैपेसिटी है तो fifty nine by five unit जो है वो ओवरफ्लो हुआ टंकी, ओवरफ्लो चार सौ तेरह लीटर ओवरफ्लो हुआ। फिफ्टी नाइन बाई फाइव की वैल्यू चार सौ तेरह लीटर है, अस्सी यूनिट की वैल्यू हमने निकाली होगी अट्ठाईस सौ लीटर। यही हो गया हमारा आंसर। तो ये हमारा था टाइप pipe and cistern का लेवल थ्री का थर्ड क्वेश्चन। तो pipe and cistern चैप्टर हमारा इसी के साथ हो जाता है खत्म। हमने सारे टाइप के क्वेश्चंस आपसे करवाए, बस आपका यही काम है कि आप वेरियस सोर्सेज से जो पहले मैंने बताया आपको प्रैक्टिस करो क्वेश्चंस को, बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको सारी बता दी है, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपसे। बस आप ये सारी जो मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट बताई है उसको अच्छे से देखो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो, और ये सारी जो अब मैंने बता दी, अब हम इससे आगे नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा परसेंटेज। हमारा टाइम एंड वर्क और pipe and cistern खत्म हो गया, अब हम परसेंटेज करेंगे। परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस और एस I C I, ये तीनों एक साथ करेंगे। हमने आपको पहले बताया था कि ये तीनों चैप्टर इंटरकनेक्टेड है। तो नेक्स्ट सेशन में न्यू टॉपिक के साथ मिलता हूं आपके साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय। कोई भी सजेशन हो आपको तो कमेंट सेक्शन में बताइए हमको, लाइक करिए वीडियो को, सब्सक्राइब करिए और वीडियो को फैलाइए जितना ज़्यादा हो सके। वो वीडियो को जो आप फैलाइए अपने आसपास जितने भी दोस्त वगैरह जो सीरियस एस्पिरेंट है उन तक वीडियो को पहुंचाइए। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।